तेलो फ्रेंट्स स्वागत है आपका माईलो फामिली चानल में आज बात करेंगे प्रेग्नेंसी के दौरान आनियन यानि की प्यास की सेवन के बारे में आनियन पंजन्ट अरोमा और फ्लेवर वाला वेजटेबल है कई प्रेग्नेंसी में आनियन काने से मना नहीं करते क्योंकि इसके कोई साइड एफेक्ट्स नहीं है साथ ही प्यास में कई गुण होते हैं जैसे कि ये आंटी कोलेस्ट्रॉल, आंटी इंफ्लोमेट्री और आंटी कांसर प्रॉपर्टीज रखता है आनियन्स में क्वर्सिटिन होता है जोकी फ्लू और कॉमन गूल से भी बचाता है तो आज हम इस वीजियो में टिटेल में जानेंगे प्रेग्नेंसी के तवरान रो आनियन्स के बेनिफिट्स और पोटेंशिल साइड एफेक्ट्स के बारे में बूस्ट इम्यूनिटी आनियन्स लोग खैलरी होने के साथ ही मिनरेल्स, आंटि ओक्सिजन्स, वाइटमिन C और B6 से भरे होते हैं इसलिए इनमें वाइटमिन C का बढ़िया सोर्स माना जाता है वाइटमिन C रिच फूड होने के कारण ये आपके और आपके अनमोन बेबी के इम्यून सिस्टिम को बूस्ट करते हैं और कई तरह के डिजीजिस से लड़ने की पावर भी देते हैं इसके अलावा अनियन्स में फॉलिक आसिड और फाइबर होने के कारण ये हेल्दी वाइट ब्लड सेल्स के प्रोड़क्शन में भी बेहाद मरदकार होते हैं प्रोवेंस कैंसर अनियन ओर्गानिक सुल्फर कंपाउंट से फरपूर होते हैं और यही कारण है कि इसकी स्मेन और टेस्ट पंजिन्ट होती है अनियन कंजियूम करने पर यह सुल्फर कंपाउंट बॉड़ी में फ्री राडिकल से फाइट करते हैं और साथ ही कोलेशोल और स्टमर कांसर से बचाते हैं यह आपकी और आपके अन्वान बेबी की बॉड़ी में कार्सीनोजेंस के अगेंस्ट इम्मुनिटी बूस्टर का काम करते हैं हेर और स्किन डेवलपमेंट हेल्दी हेर ग्रोथ के लिए अनियन ओयल का यूस्स तो हम करते ही हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि रोओ अनियन कंजाम्शन से की स्किन को हेल्दी और फ्लॉलेस बनाने में हेल्प मिलती है रोओ अनियन वाइटमिन ए, सी और ए के व्रिच सोर्स हैं इसी वज़ा से अनियन ओयल हेर्स के लिए रिकमेंट किया जाता है एक्सेक्टिंग मदर्स भी प्रेगनेंसी के तुरान हेल्दी, ग्लोईंग और फ्लॉलेस स्किन के लिए रोओ अनियन कंज्यूम कर सकते हैं इसके साथ ही प्रेगनेंसी में हेरफॉल भी एक कॉमन प्रॉब्लम है और अनियन इसमें भी हेल्प करता है प्रीमेचूर एजिंग जैसे प्रॉब्लम्स में भी कच्चे प्यास के सेवन से सुधार आता है हेल्पस इन डेजेशन रोओ अनियन्स मील के साथ या बाद में सलात की तरह खाने पर डेजेशन में असानी होती है अनियन्स के दाइटरी फाइबर्स की वज़ा से पेज भी साफ रहता है प्रेगनेंसे के दुरान गैस्ट्रिक अलसर्स के दिक्कत अक्सर देखी जाती है और अनियन्स इस रिस्क को भी कम करते है रो अनियन्स के कंजंशन से डाइटरी बेटर होती है और कॉंस्टिपेशन भी क्यूर होता है हेल्थ स्वाइट जेस्टेशनल डाइबटीज जेस्टेशनल डाइबटीज प्रेगनेंसी में हाई ब्लाइब शुगर लेवल से जूरी हुई एक कंडेशन है जिन प्रेगनेंसी के बाद की स्टेज़ुज में टाइब टू डाइबटीज का रिस्क बढ़ जाता है रो अनियन्स में सल्फर कंपाउंज और कुरसिट होने के कारण जेस्टेशनल डाइबटीज का रिस्क को कम करने में ये बेहद हैफुल है रेगुलरली अनियन कंच्यूम करने से ब्लाइब शुगर लेवल को रेगुलेट करने में मदद मिलती है और फाइबर्स होने के कारण इससे जेस्टेशनल डाइबटीज यानि मेलिटिस जीडियम भी कंट्रोल में रहता है इंप्रूवस स्लीप प्रेग्नेंसी में प्रॉपर स्लीपर्वेस्ट बहुत इंपॉर्टिंट है अनियन्स में प्रीबाइटेट्स, फोलेट और वाइटमिन्स होते हैं जिससे स्ट्रेस कंट्रोल करने में मदद मिलती है फोलेट प्रेग्नेंसी में डिप्रेशन क्योर करने में भी बहुत हेलफुल है हुमन बॉडी में होमोसस्टीन अमीनो आसिट का एक ऐसा फॉर्म है जो फील गुड हॉर्मोन सेक्रेशन में रुकावत पैदा करता है अनियन्स की प्रॉपर्टीज इसका फॉर्मेशन कंट्रोल करने में बहुत इफेक्टिव है प्रेशन में कच्चे प्यास का सेवन, गहरी और बढ़िया नींद सोने में भी मददकार है हेल्प्स मैनेज ब्लड प्रेशर, फाइटो न्यूट्रिंस जो की एक नाच्रल केमिकल्स है अनियन्स में भरपूर पाये जाते हैं और इसकी वज़ा से ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है अनियन्स में पोटाशियम और फोलेट भी पाया जाता है जिससे हाइपर टेंचिन क्योर होता है ब्रेब प्रेशर मैनेज करने में भी इससे मदद मिलती है साइड एफेक्ट्स ओफ कंस्यूमिंग अनियन्स प्रेग्नेंसी के दौरान अनियन कंजम्शन करना बिल्कुल सेफ है लेकिन आपको इससे मॉडरेट कॉंटिटी में ही खाना चाहिए इसा इसलिए क्योंकि कच्छे प्यास का ज्यादा सेवन कई बार हार्ट बर्न और डायरिया की प्रॉब्लम्स भी क्रेट कर सकता है फ्रेग्नेंसी में ना सिर्फ आनियन बल्कि किसी भी अडिबल आइटिम को एक्सेसिव पॉंटिटी में नहीं खाना चाहिए और कोई बिल्कुल नई चीज़ खाने से पहले अलर्जिक रियाक्शिन्स को हमेशा चेक कर लेना चाहिए उमीद है कि आपको ये वीडियो ज़रूर पिसंद आया होगा अगर आपको ये वीडियो यूसफुल लगा है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करना ना पुले कॉमेंट करके अपने राए हमें बताएं और फ्रेंज और फामिली के साथ इस यूसफुल इंफॉमेशन को ज़रूर शेयर करें साथी सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके बेल आइकन को भी प्रेस करदें ताकि समय समय पर आपको नोटिफिकेशन बुलती रहे समस्कार